हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में है हमारे पास ओप्पो का A5 2020 model. और इस पे दोस्तों अगर A5 2020 model आपके पास आ जाए और डिस्प्ले लाइट का प्रॉब्लम आ जाए तो आप उसे किस तरीके से सॉल्व करेंगे, तो इस वीडियो में हम उसी का सॉल्यूशन जानेंगे, ताकि आपके पास अगर कोई सा भी फ़ोन आए ओप्पो A 2020 model और उसमें लाइट का ग्राफिक का इशू है और कहीं से भी इशू है, तो आप उसे इजीली किस तरीके से फाइंड आउट करके अपनी प्रॉब्लम सॉल्व आउट कर सकते हैं। इसी के बेस्ड एक वीडियो बन रही है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम कमलेश है और स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। देखिए दोस्तों, अगर लाइट सेक्शन के लिए सबसे पहले फॉल्ट आए आपके पास जिसमें डिस्प्ले लाइट नहीं आ रही है, तो उस पर आप सबसे पहला एक काम करें कि उस पर देख लें कि ग्राफिक बन रहा है कि नहीं। क्योंकि दोस्तों किसी भी फ़ोन में आजकल के जितने भी फ्लेक्सी मॉडल आ रहे हैं उसमें, या फिर जितने भी हमारे ओल्ड मॉडल भी हैं 2018 तक 20 तक जितने भी पीछे या जो भी हैं, इस समय के फ़ोनों में ऐसा सिस्टम है दोस्तों कि अगर उस पर ग्राफिक आ रहा है तो लाइट नहीं आ सकती है, लेकिन अगर ग्राफिक नहीं आ रहा है तो भी लाइट नहीं आएगी। कहने का मतलब कि सबसे पहले उस पर ग्राफिक आना चाहिए, तभी आप लाइट रिपेयरिंग करें। अगर लाइट नहीं आ रहा है और ग्राफिक नहीं आ रहा है, दोनों एक साथ नहीं आ रहा है, सबसे पहले आप उसका ग्राफिक रिपेयरिंग करें, फिर लाइट की तरफ ध्यान दें। सबसे बड़ी मेन पॉइंट ये होती है। अब दोस्तों हम सबसे पहले अगर बात करें इसकी Oppo A5 2020 model की, तो इसका लाइट सेक्शन देखिए CPU के जस्ट बगल में दिया है और पावर बटन के जस्ट बगल में इसके बैक साइड में दिया है। देखिए दोस्तों, इसमें भी नॉर्मल 6 लेग की IC लगी हुई है और जिसका फंक्शन मैंने कई सारे वीडियो में बताया है, लेकिन फिर भी आपको समझ में नहीं आता क्योंकि आप लोग अच्छे से समझना नहीं चाहते। नहीं तो मैंने इतना भी कहा है कि अगर आप एक 6 लेग IC का फंक्शन समझ जाइए तो दुनिया के किसी भी मदरबोर्ड में IC लगी होगी तो उसका फंक्शन एक ही जैसा होगा और वो काम भी एक ही जैसे करेगी और उसका सारा का सारा सिस्टम एक ही जैसा होगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए ये हमारा 6 लेग का IC है और इसके छठे नंबर पे इस कॉइल से होते हुए हमको VPH मिलता है। और ये VPH आता कहाँ है, क्योंकि मेन इम्पोर्टेंट तो VPH का ही है। ये VPH देखिए ये IC देती है और ये हमारी प्राइमरी IC है और इसी IC से हमारा VPH बन के और इस कॉइल के थ्रू इसके छठे नंबर पिन पे मिलता है और इस छठे नंबर पिन से ये IC switching करके चौथे नंबर पिन से बाहर आउट करती है और हमें स्विचिंग करवा के वोल्टेज प्रोवाइड कराती है। दोस्तों ये तो VPH line का हो गया। और अब हमारा इसी लाइन को डाइबोर्ड, इस डाइबोर्ड से होते हुए ही LED anode यानी LED plus का सिरा ऊपर से दूसरे नंबर के पिन पे इंटर होता है, जो कि हमारा प्लस का वोल्टेज होता है। और यहाँ पे आपको 20 से 25 वोल्ट DC मिलेगा और जस्ट उसका 1.1 पिन छोड़ के तीसरा और चौथा पिन हमारा LED के यानी LED cathode का पिन होता है। अब सबसे इम्पोर्टेंट वाली लाइन है जो दोस्तों वो है LCD CABC यानी कि LCD backlight control. ये दोस्तों इसको हम लोग PWM भी बोलते हैं और हम इसी को इनेबल सिग्नल भी बोलते हैं और यही CABC होता है। अब इस CABC दोस्तों ये पाँचवें नंबर पिन से हमें डायरेक्ट LCD के इस कनेक्टर पर मिलता है जिस पे 1.8 वोल्टेज होते हैं। अगर सारा कुछ सही है और 1.8 वोल्टेज नहीं बन रहा है तो भी हमारा लाइट नहीं आएगा और इसमें भी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो दोस्तों CABC check करने के लिए आपको डिस्प्ले लगाना है, फ़ोन को ऑन करना है और इस रजिस्टर पे या इस कैपेसिटर पे 1.8 वोल्टेज फ़ोन को ऑन करके चेक कर लेना है। अगर लाइनें सारी की सारी प्रॉपर ओके हैं तो लाइट एंड ग्राफिक 100% आएगा। यदि कोई मिसिंग है या कोई प्रॉब्लम है तो लाइट नहीं आएगी। तो आप इस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व आउट कर सकते हैं। I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।